ओम शांति। एक कवि ने अपनी कविता के सुंदर शब्द मम्मा को समर्पित करते हुए कहा, इस यज्ञ में शिव ने ब्रह्मा पद था बनाया, इस यज्ञ में शिव ने ब्रह्मा पद था बनाया, लेकिन हे माँ सरस्वती, तुमने तो खुद ही खुद को बनाया, तुमने तो खुद ही खुद को बनाया। जब यह ज्ञान यज्ञ स्थापन हुआ तो शिव बाबा ने कहा कि मैं इस ब्रह्मा के तन का आधार लेकर सतयुगी दैवी दुनिया की स्थापना करता हूँ। लेकिन मम्मा जगदम्बा सरस्वती ने अपने ही पुरुषार्थ द्वारा अपने आप को प्रत्यक्ष किया। यज्ञ माता बनकर संपूर्ण रूप से जिस्मानी और रूहानी रूप से यज्ञ को संभाला। आइए ऐसी जगदम्बा माँ सरस्वती के पुरुषार्थ की गहराइयों को जानने की कोशिश करते हैं। एक बार मम्मा से पूछा गया, आपसे पहले आई हुई कई बहनें भी यज्ञ में हैं, लेकिन आप में कौन सी ऐसी बात है जो आप उन सब से आगे चली गई? तब मम्मा ने कुछ समय सोचने के बाद बोला, मेरे अंदर जो दृढ़ता है, अगर मैं कोई संकल्प ले लेती हूँ तो उसे किसी भी हालत में पूरा अवश्य करती हूँ। इसी गुण से मैं आगे बढ़ रही हूँ। मम्मा कहती थी, जब कोई गलती हो जाती है तो आप लोग कहते हो कि हम पुरुषार्थी हैं। गोया आप पुरुषार्थी शब्द किस भाव से बोलते हो? क्या पुरुषार्थी माना जिसमें कमियां हो, कमजोरियां हो, जो बार-बार गलती अथवा भूलें करता रहे? नहीं, उसे पुरुषार्थी नहीं कहेंगे। सच्चे अर्थ में पुरुषार्थी उसे कहा जाएगा जिसको एक बार कोई बात समझाने के बाद फिर दोबारा समझाने की जरूरत ना रहे। एक दिन मम्मा से जानकी दादी जी ने पूछा, मम्मा हम क्या पुरुषार्थ करें? तब मम्मा ने सिर्फ इतना ही कहा, सदैव समझो हर घड़ी अंतिम घड़ी है। जब मम्मा से ये पूछा गया कि आपको इतनी ऊंचाई तक पहुंचने में किन विशेष बातों का ध्यान रखना पड़ा, तो इसके उत्तर में मम्मा ने तीन बातें बताई। पहला, मेरा निश्चय शिव बाबा और ब्रह्मा बाबा में सदा अचल, अटल और दृढ़ रहा है। मैं बाबा की आज्ञाकारी वफादार रही और हाजी का पाठ पक्का किया। बाबा ने जो कहा उसको करना ही है, चाहे कुछ भी हो जाए। दूसरा, मैंने कभी भी बाबा की मुरली मिस नहीं की, चाहे कितनी भी व्यस्त क्यों ना रही हूँ। बीच में समय निकाल अवश्य पढ़ती और चिंतन करती हूँ।
और तीसरा, मैं किसी भी परिस्थिति में कभी भी रोई नहीं, भले ही यज्ञ में भाव स्वभाव, संस्कार, विघ्नों की अनेक बातें आई, मैं मन से और आंखों से कभी भी रोई नहीं, क्योंकि रोने से सहन शक्ति घटती है। मम्मा ने संगम युगी ब्राह्मण जीवन को सफल बनाने के मुख्य पांच सूत्र बताए। पहला, जब शिव बाबा ब्रह्मा बाबा के मुख से मुरली सुनाते हैं तो ध्यान रखना आपके कान तक आते आते माया प्रवेश ना हो। बाबा के मुख और आपके कान के बीच अंतर है, इसलिए सदा रूहानी स्थिति में स्थित होकर मुरली सुनना। दूसरा, जीवन सदा लिफाफे की तरह बंद नहीं बल्कि पोस्ट कार्ड की तरह खुला होना चाहिए। तीसरा, सदैव हाजी का पाठ पक्का करना। समझो कोई ने कोई कार्य आपको सौंपा है लेकिन आपको नहीं आता तो सीधा ना नहीं बोलना चाहिए। ना माना नास्तिक। उनसे ये पूछो कि यह कार्य कैसे होगा, यदि आप तरीका बता देंगे तो हम कर लेंगे। इसलिए सदैव हाजी का पाठ पक्का करना। चौथा, कभी भी कोई बात हो तो उसका वातावरण नहीं बनाना, यानी गंभीरता का गुण धारण करना। और पांचवा, अपनी मत को जीवन का जिम्मेवार नहीं बनाना। बाबा को जीवन दे दी है तो उसे ही जिम्मेदार मानेंगे तो मदद मिलती रहेगी। अपनी मत व जिम्मेदारी से बाप की मदद व शक्ति नहीं मिलेगी। मम्मा ने विश्व महारानी श्री लक्ष्मी का पद किस तीव्र पुरुषार्थ से प्राप्त किया, उसमें मुख्य चार बातें पाई गई। पहला, मम्मा कभी भी ज्ञान के बारे में अपना ही चिंतन मंथन और तर्क वितर्क नहीं करती थी, अर्थात जितना जानती थी उतना ही दूसरों को बताती थी। कभी भी परमात्म मत में अपनी मत को शामिल नहीं करती थी। दूसरा, मम्मा की दृढ़ संकल्प शक्ति का माप करना बहुत मुश्किल था। जो निश्चय मम्मा ने एक बार कर लिया वो पूरा करके ही छोड़ती थी। तीसरा, मातेश्वरी जी के पास ज्ञान बाण चलाने की अद्भुत शक्ति थी। उनके बाण अर्जुन की तरह सीधे निशाने पर ही लगते थे। सामने वाले को कैसे शांत करना है यह मम्मा बखूबी जानती थी। चौथा, मम्मा ने अपने पद और जिम्मेवारी को अंत तक निभाया। थी तो वह कन्या, लेकिन जिस क्षण उनको मम्मा का पद व आसन मिला, उस क्षण के बाद वे कभी उस आसन से नीचे नहीं उतरी। सदा उन्होंने सर्व के प्रति माँ की शुभ दृष्टि रखी।
तो आइए मम्मा के इस स्मृति मास में पुरुषार्थ की इन गहराइयों को हम भी अपने जीवन में उतारें और मम्मा के पद चिन्हों पर चल पुरुषार्थ में तीव्रता लाएं। ओम शांति।